नमस्कार सभी बाईयों को आपका हमारे यूटूब चैनल फेस्बुक पेज बावा गौट फारम पे स्वागत है अमीद करते हैं आप सभी लोग ठीक होंगे आज हम हमारे फारम की सबसे पुरानी बकरी के बारे में बात करना चाहते हैं और कितनी उसकी एज है आप सभी को ब देंगे इस वीडियो में तो आप वीडियो में बने रहना और वीडियो को पूरी एंड तक देखना आपको पूरी मालूमत देंगे कि बकरी के हाइट कितनी है और बच्चों की हाइट आगे जाके कैसी आई चलो देखते हैं बकरी के बारे में सारी मालूमत आपको जो पड़ी प्लावारी इस पर अइह सबस्क्राइब आप्सारा में का जखिए इसके मुऊंहें दान्त खया और नहीं थिर्फ से 15 वार बयाच चुकी है ओर इसका आपको रिजल्ट भी दिखाएंगे आगे जाके इसने कैसे कैसे बच्चे पैदा की है और जे हमारे फारम की सबसे पुरानी बख्री है आज हम लोग फ्री थे तो सोचा के भाई को हम लोग फारम की जो सबसे प्रानी बकरी है वो दिखाएं और इसके आगे जाके बच्चे कैसे कैसे पैदा हुए वो भी दिखाएं क्योंकि बाई असल में इसकी बात पॉइंट हा रहा है इसमें कि जो ब्लड लैन है जो ब्लड ल अगे जाके इसके बच्चे दिखाएं गे कि इसनें कैसे कैसे बच्चे पैदा किया और कितनी हाइट बाले बच्चे पैदा कि कि एक बार भाई को बोलूँ है कि पूरी तरा से बप्री को दिखा दें ओढ़र प्रापसा दीख़ें और अब भी इस बप जस K Psalm 1000 संबसेंगर इस फारम कीजिए और आप बात करें इसके आगे रिजल्ट की तो आपको दिखाता हूं मैं जी आप देख साकते हो माशाला इतनी लेंद की बखरी और हाइट की बखरी लगबग 3940 के आसपास इसकी हाइट है और उसके बाद में जेही बकरी हमारे पास रही है बाकी फादर साब सेल कर गए थे उनकी पठीया जो पहले की थी तो उसके बाद जो प्रानी बकरी है जेही है उस बकरी की सबसे बड़ी बकरी है वो जेही है और इसके पहले की बेहने हैं जो इसके पहले के बयात के जो बच्चे सब सेल कर गए थे अगर इसकी बात करें तो शेले करल की आप देख सकते हो माशालला फेस को आलटी कानों की लेंथ सींग आप देख सकते हो और लगबग 3940 के आसपास इसकी हाइट है और यह अभी तीन बार बच्चे देज़ुकी है तीन बार ब्यात हमारे पास इसके हो चु 36 की है और उसने बच्चा पैदा किया है 3940 का आप देख सकते हो फीमेल की बाई को बोलूगा के निजदीक आके एक बार बकरी दिखा दें थान चड़ा जो भी है एक बार देख सकते हो आप शेरे कलर में फीमेल है ठीक है आप देख सकते हो माशालला लेंथ पूंच कानों क क्याम कि लेंद और सबसे बैस्टा ध्यक्त की फेस क्लाटी कि और फेस रेज़ित की बकरे के जैसे चाहिए थे सकते हो सोक फीमेल कानों की देख सकते हो सब्सक्राइब इसके भी बच्चे आपको दिखाएंगे जो सने हमारे पास बच्चे पैदा की हैं ठीक है और आप देखा को जिए यूगे दिखा देता हूं इस इसकी बहते जो लेकिन उमर में बहुत चोटी है उसी बख़ी के आपको एक पट दिखा रहा हूं जो पहले दिखाई है देखिए भाई ये आपको शेरे कलर में फिमिल दिखा रहे हैं ठीक है जै भी चे दांत पे हैं और जे उसी की पट है जो पहले आपको दिखाई है ज्यादा उमरबाली बकरी जो 30-35 से 36 की थी उसकी जे पठी है और जे मिस्टर ब्लैकिया की बच्ची अभी छे दांत पर यह देख साकते हो फेस क्वालिटी ठीक है और कानों की लेंथ जे मैं इसके इसी लिए दिखा रहा हूं कि मैं वह पहले की बच्च पहले सुए की बच्ची है और दूसरी बार की जो यह ह हमारे पास ब्लैक फेज रही है तो इसकी फेस को आलडिए आप देख सकते हो वाई आइस में शेरे कलर में लग अब देख सकते हो 37 38 अभी हाइट है ठीक है आपको बता रहे हैं ज्यादा भी हो सकती है लेकिन हम कि एस्टीमेट लगा के आपको बता रहे हैं कि 37 38 इसकी हाइ अभी छे दांत पे पठ है आप देख सकते हो शेरे कलर में ठीक है और आगे जाके आपको दूसरे जो बड़ी फीमिल दिखाई है 40 के आसपास बाली उसके बच्चे दिखाते हैं जी बाई तो उस बड़ी बखरी का जो मैं आपको दिखा रहा हूं इस शेरे कलर वाली बखर सत उनकी जो पहले का बच्चा था पहले सुए का बच्चा था बौता नागरे कलर में अपर वीडर था हमारे पास कुछ लोग बाई मेरे जो वीडियो देख रहे हैं उनको पता भी होगा मालूम भी होगा ते अब वह बकरा हमारे से सेल होकर महरास्ट्रा चला गया है असरव भाई के पास अक्स्ट्रीम गौट फार्म बहां चला गया मून स्टार नाम रखा है वाई न चाथा और दूसरे ब्यांत की आपको फीमेल दिखा रहा हूं में जो नेक्स्ट्राइम की है वो भी आपको दिखा रहा हूं जी वही तो आप देख सकते हो जे शेरे कलर की जो फीमेल है अभी दो दांत पर फीमेल है और लगबग 40 इंच 39 40 इसकी हाइट है और जे भी उस श कर दूसरे ब्यायनत की बिखा पर है लुट इसके बड़ानी वहरी शेरे कलर बाल है उसकी जो ब्लेडल हम्लों लोगोने संबाल कर रखी तो उसके बारे में आपको मालूमात देते हैं के यह मत सोचा करो के लिए वक्री की हाइट कम है ब्लेड लाइन हो हाइट कम हो जादा हो लेकिन ब्लंड लाइन होनी चाहिए ओल्ड ब्लेड लें यí वह लाइन की व refers लो उसका कोई बकरी का खांदना और ज़ाइए वह आपकरी धें ठीक फेस क्वालिटी, सींग, कानों की लेंथ, आप देख सकते हो, जे भी इसी का बच्चा है, देखो, जे बकरी आ गई, ठीक है, आप देख सकते हो, इसका बच्चा है, शेरे कलर का, आप देख सकते हो, माशाला बहुत ही नायब चीज पैदा किया है, अभी तक इसने हमें तीन बच्चे दी हैं, ठीक है, पिछले ब्यात की दो फीमेले थी, जे और एक और ती उसकी डेथ होगी, तो वो मारे पास मर गई थी, तो इस बार इसने एक ही बच्चा पैदा किया है, जे शेरे कलर का, लगबग जब बच्चा पैदा हुआ था, तो साड़े पांच से लेके, जे बच्चा था, साड़े पांच से लेके जी का, तो बहुत ही मतलों मुश्कल से जो बच्चा पैदा हुआ था, बखरी ने किया था, बहुत ही मुश्कल से, तो आप देख सकते हो बच्चे की लेंथ, अभी साड़े तीन-चार मीने का जे बच्चा है, फेस कॉलड़ी और उसमें हाइट जादा मत देखो, हाइट कम बाली भी अगर मिल रही है, अच्छे खान दानवली, अच्छे बलड लाइन की बखरी मिल रही है, तो बहुत ही सुंदर पैदा कर सकती है, ठीक है, तो हमारा मतलब जे ही था समझाने का, सबसे परानी बखरी दिखाई है, उस को फॉलो लाइक जरूर करें, और अंत में आपको बताना चाहते हैं कि हमारा इस्टाग्राम पर अकांट भी है, उसको भी फॉलो करें, क्योंकि हर रोज हमारी जो रील्स बगारा, स्टोरी बगारा उस पर आती रहती है, आप बाच करें और उन्जॉय करें, धन्यबाद को भी बाइन को?